Hello friends, welcome back to our channel. तो हम लोग आज डिस्कस करेंगे लोअर मेंस की विज्ञान सीरीज प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स। इसके पहले पांच प्रैक्टिस सेट हो चुका है और उसका वीडियो जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग उसको भी देखिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। और ये जो है विज्ञान प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स जो इसमें बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये सारे क्वेश्चन जो है यूथ कंपटीशन के बुक से लिया गया है। तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं और एक्सप्लेन करते हैं और वीडियो को एंड तक देखिएगा तभी इसका फ़ायदा एग्जाम में मिल पाएगा, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि शुरुआत के ही दो चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लास्ट के नहीं पूछे जा सकते, कोई भी पूछा जा सकता है, तो इसलिए एंड तक देखना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। पहला क्वेश्चन है, टेफ्लॉन है, टेफ्लॉन क्या है ये बताना है। तो टेफ्लॉन जो होता है वो होता है पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन, ठीक है। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन को टेफ्लॉन कहा जाता है। टेफ्लॉन जो है ये टेट्राफ्लोरोएथिलीन का योगात्मक बहुलक होता है जिसका सूत्र होता है सी टू एफ फोर, ठीक है। इसी का योगात्मक बहुलक होता है टेफ्लॉन, ठीक है। और इसके निर्माण कैसे किया जाता है, तो टेट्राफ्लोरोएथिलीन को पर सल्फेट के उत्प्रेरक के साथ उच्च दाब पर गर्म करने से यह होता है, ठीक है। तो आंसर इसका जो है बी पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, ठंडे देशों में पारे के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, क्योंकि क्यों दिया जाता है, तो ये देखिए अल्कोहल का द्रवणांक निम्नतर होता है, ठीक है। Melting point of alcohol is lowest, इसीलिए इसका जो है वरीयता दिया जाता है। इसका जो है ताप पारे के स्थान पर इसका तापमापी बनाया जाता है, थर्मामीटर बनाया जाता है, ठीक है। ताप मापने के लिए जो उपकरण प्रयोग में लाया जाता है उसे तापमापी या थर्मामीटर कहा जाता है। और इसमें जो है तापमापी कई प्रकार के होते हैं। तापमापी में जो है पदार्थ के उसी गुण का उपयोग करते हैं जो ताप परिवर्तन के अनुपात में बदलता रहता है, उसे तापमापक गुण कहते हैं। तो विभिन्न प्रकार के तापमापियों में पारे के तापमापी में पारे के ऊष्मीय प्रसार के गुण का उपयोग किया जाता है। इसलिए किसी गैस के स्थिर आयतन पर दाब गैस के ताप के साथ बदलता है, इसे स्थिर आयतन गैस तापमापी कहा जाता है, ठीक है। तो मुख्य रूप से इसमें जो है अल्कोहल व पारा ही ऐसा द्रव होता है जो थर्मामीटर में प्रयोग किया जाता है। अल्कोहल का प्रयोग उन तापमापियों में किया जाता है जो चालीस डिग्री के चालीस डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे का तापमान जहाँ पर रहता है या काम आता है, ठीक है। इसके चालीस डिग्री के नीचे के तापमान मापने के काम आता है, ठीक है। इसलिए अल्कोहल का द्रवणांक निम्नतर होने के कारण या मेल्टिंग पॉइंट इसका लोएस्ट होने के कारण इसका हिमांक काफ़ी नीचे होता है, इसलिए शून्य से कम तापमान पर भी ये द्रव में अवस्था में बना रहता है, इसलिए आंसर इसका ये पार्ट सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील का एक मिश्र धातु है, इसमें लोहे के साथ निम्नलिखित को क्या मिलाया जाता है, ठीक है। तो देखिए लोहे के साथ इसमें मिलाया जाता है क्रोमियम। स्टेनलेस स्टील में लोहा प्लस क्रोमियम होता है, आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। और इसमें अगर देखे जाए तो स्टील में जो है पंद्रह से बीस परसेंट, पंद्रह से बीस परसेंट क्रोमियम होता है और आठ से दस परसेंट इसमें निकिल भी पाया जाता है। तो क्रोमियम, लोहा और निकिल तीनों चीज़ें मिलाई जाती हैं। अगर इसमें कहीं निकिल होता है क्रोमियम की जगह तो वो भी सही हो जाता है आंसर, तो आप उसको ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस तत्व को मिट्टी के तेल में सुरक्षित रखा जाता है? तो ये रखा जाता है सोडियम को, आंसर इसका सोडियम हो जाएगा। सोडियम को क्यों रखा जाता है? क्योंकि सोडियम एक सक्रिय धातु होती है जो वायु की उपस्थिति में ऑक्सीजन से क्रिया करके सोडियम ऑक्साइड बनाती है तथा पानी के साथ क्रिया करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है और हाइड्रोजन उत्पन्न करता है, ठीक है। वायु में खुला छोड़ देने पर इसमें आग पकड़ लेता है, इसलिए इसे मिट्टी के तेल में डुबोकर सुरक्षित रखा जाता है, ठीक है। सोडियम एक जो है नरम चांदी के समान सफ़ेद धातु होता है और ये इतना नरम होता है कि इसे बहुत आसानी से काटा जा सकता है। तो ये भी आपको इसके बारे में फैक्ट जानना ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा क्यों जल जाती है, ये क्वेश्चन है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा क्लोरीन। क्लोरीन के कारण जो है तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, ठीक है। ये एक अत्यंत क्रियाशील गैस होती है क्लोरीन। संयुक्त अवस्था में यह साधारण नमक में पाई जाती है, जैसे एन ए सी एल जो साधारण नमक का सूत्र है उसमें एन ए और प्लस सी एल, तो सी एल संयुक्त अवस्था में पाई जाती है साधारण नमक में, ठीक है। शुष्क और बुझा चूना में क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है और यह गैस कीटनाश कीटाणुनाशक के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ओजोन गैस सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती हैं। ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो दो वस्तुओं के बीच उनके तापांतर के कारण एक वस्तु से दूसरी वस्तु के <clears throat> एक वस्तु दूसरी वस्तु की ओर हस्तांतरित होती है। ये कुछ इसके थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नदी में जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए घुली हुई मात्रा मापी जाती, किससे मापी जाती है ये बताना, ठीक है। और इसके देखिए इंपॉर्टेंट है, हिंदी के प्रैक्टिस सेट जो है छः कराएं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सारे इसी के यूथ कंपटीशन बुक के हैं, तो उसको भी देखिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। मैथ के दो प्रैक्टिस सेट कराएं जो लोअर मेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। चलिए तो इसमें बताना नदी के जल प्रदूषण निर्धारण के लिए घुली हुई मात्रा मापी जाती है, क्या मापा जाता है? तो देखिए इसमें मापा जाता है ऑक्सीजन की मात्रा, ठीक है। आंसर इसका हो जाएगा ऑक्सीजन जितना ज़्यादा रहेगा नदी का जल प्रदूषण उतना ही ठीक रहेगा। अगर ऑक्सीजन की मात्रा कम हुई तो इसका मतलब जल प्रदूषण बढ़ रहा है। तो इस तरीके से इसका मापा जाता है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दूध में दही का परिवर्तन किसके द्वारा होता है ये बताना। तो देखिए दूध में दही का परिवर्तन जो है बैक्टीरिया द्वारा होता है। आंसर इसका जो है ए पार्ट से हो जाएगा, बैक्टीरिया द्वारा, ठीक है। दूध में सूक्ष्म जीवाणु पैदा हो जाते हैं जिसके कारण आ, जिसके कारण जो है दूध में किण्वन की क्रिया प्रारंभ हो जाती है और उसमें रासायनिक परिवर्तन होने लगता है। इस क्रिया में दूध को स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस तथा लैक्टोबैसिलस उलोरिकस नामक बैक्टीरिया द्वारा 40 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर जमा कर ईस्ट द्वारा किण्वन कराया जाता है तो पोषक पदार्थ दही प्राप्त होता है। इसमें आपको इम्पोर्टेंट है बैक्टीरिया, बस याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, परमाणु में कक्ष को भरने का नियंत्रित क्रम नियंत्रित किसके सिद्धांत द्वारा होता है? आफबाउ के या हाइजेनबर्ग के सिद्धांत या फिर हुंड के नियम द्वारा? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आफबाउ सिद्धांत द्वारा, ठीक है। जो परमाणु में कक्ष को भरने के प्रक्रम होता है वो आफबाउ सिद्धांत द्वारा भरा जाता है। आंसर इसका आफबाउ नियम हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा ट्वेल्थ या इलेवेंथ में पढ़ा होगा one S two S two P three S three P four S three D four P, इस तरीके से आपने इलेक्ट्रॉनों का क्रम विन्यास करके लगाया होगा। तो ये आफबाउ का नियम होता है, इसी के अनुसार भरा जाता है इलेक्ट्रॉनों का। तो ठीक है, आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा एक अनिवार्य होता है ये बताना है। तो देखिए कोबाल्ट, निकल, टंगस्टन ये तीनों नहीं होते, इसमें होता है जर्कोनियम। आंसर इसका जर्कोनियम हो जाएगा। <clears throat> नाभिकीय रिएक्टर एक ऐसा कृत्रिम संयंत्र को कहा जाता है जिसमें न्यूट्रॉनों की नियंत्रित श्रृंखला अपक्रिया के द्वारा उपयोगी विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है, ठीक है। परमाणु रिएक्टर में ईंधन के रूप में सामान्यतः यूरेनियम 235 और प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस का प्रयोग किया जाता है। न्यूट्रॉनों के विखंडन की गति को नियंत्रित करने हो भारी जल या ग्रेफाइट, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, न्यूट्रॉनों की गति किससे नियंत्रित किया जाता है, तो भारी जल या ग्रेफाइट से नियंत्रित किया जाता है, ये याद रखना, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। मंदक के रूप में इन दोनों का प्रयोग किया जाता है, और हाँ सॉरी मंदक के रूप में बोरान या कैडमियम की छड़ों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। भारी जल के रूप में भारी जल और ग्रेफाइट का मंदक के रूप में ब्रोमा बोरान या कैडमियम की छड़ों का प्रयोग अपक्रिया को नियंत्रित करने वाले नियंत्रक दंड के रूप में होता है। जर्कोनियम एक ऐसा तत्व होता है जिसका निर्माण तथा उपयोग दोनों ही नाभिकीय रिएक्टर में होता है। इसका निर्माण न्यूट्रॉनों के अवशोषण से होता है, ठीक है। ये न्यूट्रॉनों का अवशोषण करता है जर्कोनियम। <clears throat> कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग, इसमें जो ऑप्शन ए है कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग कैंसर के उपचार में। निकल का प्रयोग जो है स्टेनलेस स्टील के निर्माण में, उसमें क्रोमियम भी पाया जाता है, अभी ऊपर मैंने बताया, ठीक है। टंगस्टन का उपयोग बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारे डेफिनेशन हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं इस बात पे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्राकृतिक तथ्यों पर विचार कीजिए, स्थलीय तापन, प्रकाश प्रवर्तन, प्रकाश अपवर्तन या प्रकाश विवर्तन। अब इसमें से बताना क्या है, बताना यह है कि इनमें से किस तथ्य के कारण जो है मरीचिका बनती है, मृग मरीचिका या मायरित, ठीक है, मायरित फॉर्म किससे बनता है यह बताना है, ठीक है। तो इसमें देखिए ऑप्शन में जो है स्थलीय तापन, प्रकाश प्रवर्तन और प्रकाश अपवर्तन है, प्रकाश विवर्तन है। तो इसमें ऑप्शन जो हो जाएगा वो सही स्थलीय तापन और प्रकाश अपवर्तन, इन दोनों के कारण जो है मृग मरीचिका बनती है। ठीक है, तो आंसर वन एंड थ्री इसका सही हो जाएगा। अब इसमें जो है मृग मरीचिका एक प्रकार का वायुमंडलीय दृष्टि भ्रम होता है जिसमें प्रेक्षक अस्तित्वविहीन जलाशय एवं दूरस्थ वस्तु के उल्टे या बड़े आकार के प्रतिबिंब तथा अनेक प्रकार के विरूपण देखता है। ठीक है, वस्तु वस्तु और प्रेक्षक के बीच की दूरी कम होने पर प्रेक्षक का भ्रम दूर होता है। ठीक है, तो मरीचिका जो वायुमंडलीय अपवर्तन का एक आश्चर्यजनक प्रभाव होता है, आश्चर्यजनक प्रभाव है जो आमतौर पर गर्म रेगिस्तान में दिखाई जाती है। ठीक है, राजस्थान रेगिस्तान में दिन के समय जब भूमि के निकट की वायु की परतें जो गर्म हो जाती हैं तब वो विरल हो जाती हैं और ऊपर की ठंडी परतों की अपेक्षा कम अपवर्तक होती हैं। अतः किसी सुदूर वस्तु से आने वाला प्रकाश ज्यों का ज्यों जो जो हवा की परतों के में अपवर्तित होता है त्यों त्यों वो अविलंब से अधिकाधिक विचलित होता जाता है और अंत में पूर्णतः आंतरिक रूप से परावर्तित हो जाता है। फलतः जो है प्रेक्षक वस्तु का काल्पनिक और उल्टा प्रतिबिंब देखता है। तो इस तरीके से इसमें क्रिया होती है। इसमें आंसर जो हो जाएगा वो स्थलीय तापन और प्रकाश अपवर्तन सही हो जाएगा आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यदि एक चाय के प्याले में चाय को 90 डिग्री सेंटीग्रेड से 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा होने में ठीक एक मिनट का समय लगता है तो उसी को 70 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड ठंडा होने में कितना समय लगेगा, यह बताना है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो सही है, एक मिनट से थोड़ा अधिक समय लगेगा, तो इसका आंसर डी पार्ट सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो बादल और वायुमंडल का तैरना किस कारण होता है, ये बताना है, इसमें पूछा गया है। तो बादल और वायुमंडल का तैरना जो है वो श्यानता के कारण होता है। ठीक है, आंसर इसका हो जाएगा श्यानता। अब श्यानता किसे कहते हैं? तो द्रव का वह गुण होता है जिसके कारण वो किसी बाहरी प्रतिबल या अपरूपक बल के कारण अपने को डिफॉर्म करने का विरोध करता है, इसे श्यानता कहा जाता है। बादल और वायुमंडल भाप के छोटे छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं और इन कणों का सीमांत वेग जो है बहुत कम होता है, जिससे वह वायु की दिशा में बह जाते हैं, अतः उनका समूह तैरता हुआ प्रतीत होता है। तब बादल और वायुमंडल आकाश में श्यानता के कारण तैरते हुए प्रतीत होते हैं, क्योंकि वायुमंडल श्यानता का गुण रखता है। डी पार्ट इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे की सुई पारे की सतह पर किस कारण से तैरती है, ये बताना है। देखिए लोहे की सुई पारे की सतह पर जो तैरती है वो कारण होता है सरफेस टेंशन, यानी कि आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, पृष्ठ तनाव। ठीक है, पृष्ठ तनाव के कारण लोहे की सुई पारे की सतह पर तैरती है। पृष्ठ तनाव द्रव का एक गुण होता है जो बाहरी बल का प्रतिरोध करता है। ठीक है, इस प्रकार पानी का ऊपरी सतह जो है अपने से अधिक घनत्व वाले पदार्थ का प्रतिरोध करता है और यह नियम लोहे की सुई पर भी कार्य करता है। तो आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैनो द्रव्यों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण होता है, कौन सा गुण होता है यह बताना है। तो देखिए इसका गुण होता है घर्षण, ठीक है, फ्रिक्शन जो होता है सर्वाधिक गुण होता है। और नैनो कणों का आकार जो होता है वह दस की पावर माइनस नाइन मीटर होता है, ठीक है। और इनका प्रमुख गुण जो होता है घर्षण होता है, जिससे कि इन कणों का उपयोग चिकित्सा, रक्षा, अंतरिक्ष अनुसंधान में किया जा रहा है। तो आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, घर्षण। अगला प्रश्न देखते हैं, तो वायुमंडल से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा वायुमंडल, वायु दाब में कमी के कारण, ठीक है, वायु दाब में कमी के कारण स्याही की पेन निकलने लगती है, क्योंकि अधिक ऊंचाई जाने पर दाब कम होता है, कम होता जाता है, और इस कारण ऊंचाई पर पहुंचने पर बाहर के दाब से पेन के अंदर की स्याही के दबाव का जो है श्यामता जो है वो भंग हो जाता है। तो पेन के अंदर स्याही का दाब जो है अधिक होने के कारण ये बाहर की ओर निकल पड़ता है। तो आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा, वायु में दाब की कमी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैदोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? तो फैदोमीटर का उपयोग जो है ये समुद्र की गहराई नापने में किया जाता है। तो आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, समुद्र की गहराई, ठीक है। भूकंप जो मापा जाता है सिस्मोग्राफ द्वारा, सिस्मोग्राफ द्वारा भूकंप मापते हैं, ठीक है। वर्षा मापन होता है रेन गेज द्वारा, रेन गेज द्वारा वर्षा का मापन किया जाता है। और इसके बाद ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है ऑडियोमीटर द्वारा, ऑडियोमीटर द्वारा। तो ये आपको याद रखना है क्योंकि इससे क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक पिकोग्राम बराबर होता है किसके बराबर होता है? तो एक पिकोग्राम देखिए दस की पावर माइनस ट्वेल्व ग्राम के होता है। इसमें देखिए ऑप्शन थोड़ा कट गया है तो मैं लिख ही देता हूँ, दस की पावर माइनस ट्वेल्व ग्राम के एक पिकोग्राम बराबर होता है, ठीक है। आंसर इसका हो जाएगा टेन की पावर माइनस ट्वेल्व ग्राम, ठीक है। चूँकि एक पीको सेकंड बराबर होता है टेन की पावर माइनस ट्वेल्व सेकंड और एक पीको मीटर बराबर होता है टेन की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर। क्यों होता है? क्योंकि चूँकि जो है ग्राम, सेकंड और मीटर तीनों मूल मात्रक होते हैं और इनके मान इसलिए समान होते हैं, ठीक है। टेन की पावर माइनस सिक्स ग्राम को माइक्रोग्राम कहा जाता है और टेन की पावर माइनस नाइन ग्राम को जो है नैनोग्राम कहा जाता है। तो ये भी आपको याद रखना, कुछ भी पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुसार जब किसी स्वचालित वाहन इंजन में पिस्टन किसी सिलेंडर में गैस संपीड़ित करता है तो निम्नलिखित में से क्या घटित होता है? तो इसमें देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए पार्ट, गैस की गतिज ऊर्जा में वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। तो आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा, गैस की गतिज ऊर्जा में काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर के पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो यह आंसर इसका हो जाएगा छोटी आंत, ठीक है। सी पार्ट इसका सही हो जाएगा, छोटी आंत। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो है छोटी आंत में संपन्न होता है। और भोजन की पाचन क्रिया जो है मुख से प्रारंभ होती है, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि स्टार्टिंग कहाँ से होती है, तो मुख से ही प्रारंभ हो जाती है पाचन क्रिया। इसके बाद भोजन आमाशय में पहुँचता है, आमाशय से जठर रस निकलता है यानी कि गैस्ट्रिक एसिड निकलता है, और लीवर से निकलने वाला पित्त रस भोजन को क्षारीय बना देता है, बेसिक बना देता है, सॉरी बेस बना देता है। आमाशय से भोजन छोटी आंत में आता है और यहीं पर भोजन की पाचन क्रिया पूर्ण हो जाती है। तो इस तरीके से ये था पूरा ओवरऑल सेशन जिसमें महत्वपूर्ण 20 क्वेश्चन थे जिसका डिस्कशन हुआ। और अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि नया वीडियो तुरंत आपको मिल सके, ठीक है। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक के लिए thank you.